हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों एक पोएम जिसका नाम है क्रॉसिंग द बार, जिसे लिखा था Alfred Tennyson ने। Alfred Tennyson ने क्रॉसिंग द बार का मतलब बार, द बार मतलब ज़िंदगी की एक राह जिसे वो अब क्रॉस कर रहे हैं, मतलब क्रॉसिंग मतलब कंटिन्यूअस चल रहा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है यहाँ पे। तो वो अपनी ज़िंदगी के बार को अब बस क्रॉस ही कर रहे हैं, अंतिम चरण आ गया है उनकी ज़िंदगी का। और यही वो इस पोएम में हमें बताएंगे कि किस तरह उनके लाइफ की जो अंतिम घड़ी थी, यानी कि उनका अंतिम समय आ गया था, क्योंकि वो 80 साल के हो गए थे और ये समय था 1889 का। वो 80 साल के हो गए थे और उनकी मृत्यु 83 में हो गई थी, यानी कि 1892 में वो मर गए थे। तो वो 80 साल में जब पोएम लिख रहे थे तो उन्हें ये आभास हो गया था कि अब मैं ज़िंदगी के जो बार, जो रास्ता है उसे मैं क्रॉस कर चुका हूँ और अब मेरी मौत की घड़ी सामने आ चुकी है। और इसी चीज़ को उन्होंने इस पोएम में दिखाया है कि किस तरह मैंने अपनी ज़िंदगी, यानी एक राह जो मैंने चली है ज़िंदगी भर, एक बार जिसको बार से डिनोट किया है, उसे अब मैं क्रॉसिंग कर रहा हूँ, यानी क्रॉस कर रहा हूँ। तो आइए देखते हैं दोस्तों इस पोएम में आखिर मृत्यु की सैया पे पहुँचने के बाद टेनिसन ने क्या लिखा, यानी कि उन्हें पता है कि अब वो कुछ ही पल जिएंगे, तो वो अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को कैसे बताते हैं कि उन्होंने ज़िंदगी भर क्या देखा है, क्या सीखा है, वो चीज़ों को वो इस पोएम में दिखा रहे हैं। तो आइए हम पढ़ते हैं और जानते हैं कि अंतिम चरण में इंसान की क्या इच्छा होती है और उसने क्या सीखा इस पूरी ज़िंदगी से। टेनिसन लिखते हैं, Sunset and evening star and one clear call for me, and may there be no mourning of the bar when I put out to sea. Sunset and evening star, तो सनसेट यानी कि सूरज ढल रहा है, सूरज जो है वो ढल रहा है, और इवनिंग स्टार, इवनिंग स्टार किसे कहा जाता है? तो वेनस को, जो अर्थ की तरह ट्विन सिस्टर भी होती है, उस वेनस को कहा जाता है इवनिंग स्टार। तो यहाँ पे इवनिंग स्टार का जिक्र इसलिए हुआ है क्योंकि वो एक वेस्टर्न कंट्री में रहते थे और वेस्टर्न कंट्री से हमें शाम को या रात को इवनिंग स्टार आसानी से दिखता है, क्योंकि वो नौ साउथ के डायरेक्शन के कारण होता है, हमारे अपोजिट में वो रहते हैं, इसलिए उधर से इवनिंग स्टार दिखता है। तो वो सनसेट के वक्त यानी कि शाम के वक्त उन्हें इवनिंग स्टार दिख रहा है।
क्यों दिख रहा है? And one clear call for me. और ये जो उन्हें इवनिंग स्टार दिख रहा है और ये जो सूरज ढल रहा है, इससे वो ये सोच रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी अब ख़त्म हो गई है, मेरी ज़िंदगी एक सूरज की तरह थी और अब वो ढल रहा है और मुझे इवनिंग स्टार आ रहा दिख रहा है। इवनिंग स्टार कैसा डिनोट हो रहा है? कॉलिंग के लिए, यानी मुझे पुकार रहा है इवनिंग स्टार कि अब तुम्हारी जो ज़िंदगी है, तुम सूरज जो है वो ढल गया, मतलब तुम्हारी ज़िंदगी ढल चुकी है। And may there be no mourning. यहाँ पे मॉर्निंग का मतलब क्या होता है? रोना धोना। और मैं नहीं चाहता कि कोई रोना धोना हो। कब? Of the bar when I put out to the sea. The bar, यहाँ पे बार जो वो रास्ता बता रहे हैं, ज़िंदगी का रास्ता, वो एक बार से डोनेट कर रहे हैं। बार मतलब होता है दोस्तों, आप समुंदर के बीच में जैसे एक राम सेतु होता है ना, उसी तरह एक बार होता है। तो वो समुंदर को दो टुकड़ों में बांट देता है। इधर आप बीचों बीच चल सकते हैं समुंदर के, अगर बीच में बार हो तो। उसी तरह जब वो ज़िंदगी के बार पे हों, यानी कि वो बार पे चल रहे हों और वो पुट करने ही वाले होंगे और टू the सी, और वो समुंदर में पहुँचने ही वाले होंगे, अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने ही वाले होंगे, तब वो मॉर्निंग नहीं चाहते, यानी रोना धोना नहीं चाहते। वो अपने ये चीज़ों को इस स्टैंजा में कहना चाहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि सनसेट हो रहा है और इवनिंग स्टार यानी कि वेनस मुझे बुला रहा है और मेरी अंतिम घड़ी आ चुकी है और मैं जो समुंदर के पार है, मतलब समुंदर पार जो दूसरी दुनिया है, उसमें एंटर करने वाला हूँ और आप प्लीज़ मेरे लिए मॉर्निंग ना करें। इसके बाद पोइट नेक्स्ट लाइन में आते और कहते हैं, but such a tide as moving seems as sleep to full for sound and foam, when that drew from out the boundless deep turn again home. But such a tide, यानी कि जैसे टाइड मतलब समुंदर का जो लहर आता है, तो जैसे टाइड आती है, as moving seem as sleep to full for sound and foam, तो वो एक तेज आवाज़ के साथ फोम बनाती हुई आती है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, वो एक आ रही है और तेज फोम बनाती हुई जा रही है। तो वैसा नहीं चाहते हैं पोइट कि मेरी जो मृत्यु हो वो इतना मूविंग, इतना शोर ना मचाए, यानी मैं इतना तड़पूँ ना, मैं एक स्लीप, एक शांति से सो जाऊँ और मेरी मृत्यु हो जाए। When that drew from out the boundless deep turn again home. When that drew, drew यानी कि बूंदे, तो ये जो बूंदे हैं from out the boundless deep turn again home, और ये जो बूंदे आती, यहाँ पे देखो लाइफ साइकिल के बारे में बताया जा रहा है। आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा कि समुद्र में जब सूर्य की रोशनी पड़ती है तो एवोपरेट होता है, एवोपरेशन के बाद उस एवोपरेशन आसमान में जाता है, वो बादल बनता है, बादल फिर बरसता है धरती पे और फिर वर्षा का पानी वापस समुंदर में जाता है, जैसा कि आप ऊपर देख रहे हैं। तो ये जो वाटर साइकिल है, ये जो रोटेट होते रहता है, उसी तरह ज़िंदगी जो है वो रोटेट होती है। पहले आदमी जन्मता है, फिर बड़ा होता है, फिर वो बूढ़ा होता है, फिर मरता और फिर जन्म लेता है। तो इसी वाटर साइकिल में मैं भी घूमूंगा। तो मेरे लिए रो मत, मैं फिर से अब मर रहा हूँ और मैं फिर से जन्मूंगा। जिस तरह मैं भगवान के घर से जन्मा था, अब वापस मैं अपने भगवान के घर जा रहा हूँ, फिर से जन्मूंगा और फिर से मरूंगा। ये लाइफ साइकिल चलती रहेगी। तो यहाँ वाटर साइकिल को लाइफ साइकिल की तरह दिखाया गया। उसके बाद पोइट कहते हैं twilight and evening bell and after that dark and may there be no sadness of farewell when I embark. Twilight and the evening bell, twilight यानी शाम का वक्त, और शाम का वक्त अब आ गया है। और इवनिंग बेल यानी कि चर्च का जो बेल होता है ना, शाम को चर्च में एक घंटी बजाई जाती है, जैसे मंदिरों में बजाई जाती है वैसे चर्च में भी बजाई जाती है। तो वहाँ पे जो इवनिंग बेल है यानी कि वो दिन जो है वो अब ढल चुका है, यानी मेरी ज़िंदगी जो है वो ढल चुकी है, अब मुझे इवनिंग बेल सुनाई दे रहा है, यानी मेरी मृत्यु का समय आ रहा है। And after that the dark, और फिर मेरी ज़िंदगी एक डार्क में बदल जाएगी, यानी मेरी मृत्यु हो जाएगी। And may there be no sadness of farewell when I embark. And may there no be no sadness, यानी कि मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोग उदास ना हो और ना मुझे कोई फेयरवेल दें, यानी मेरे अंतिम विदाई पे रोए ना। When I embark, embark का मतलब होता है जैसे जहाज़ में बैठकर अगर हम जा रहे होते हैं तो इम्ब्रेम होता है। तो पोएट अपनी ज़िंदगी का अंतिम बोल रहे हैं कि अगर मैं जहाज़ में बैठकर अपने भगवान के घर जाता रहूँगा तो आप लोग सैड ना हो और ना ही मुझे कोई सैड विदाई दें, क्योंकि मेरी अब नई जीवन शुरुआत होगी, मैं तो इस जीवन से मुक्त हो रहा हूँ, तो आप लोग उदास क्यों हैं। तो इस स्टैंजा में पोएट हमें यह कहना चाह रहे हैं दोस्तों कि ट्यूबलाइट यानी शाम हो रहा है, मेरी ज़िंदगी अब ढल चुकी है, इसलिए आप उदास ना हो, क्योंकि मेरी पूरी ज़िंदगी मैंने जी ली है, अब आसमान ढल रहा है, मैं शाम हो रहा है, अब मैं मृत्यु की ओर बढ़ रहा हूँ और मैं मृत्यु पालूँगा। इम्ब्रेम यानी कि शिप में बैठकर मैं चला जाऊँगा, मैं मृत्यु को प्राप्त कर लूँगा। तो आप सैड ना हो क्योंकि वो मेरी नई ज़िंदगी की अंतिम घड़ी है। For thou art time and place, यानी the flood may bear me far.
यानी कि जब टाइम और इस प्लेस मेरा डिसाइड हो जाएगा तो मैं उस जो जहाज़ में बैठा था, इम्ब्रेम किया था, वहाँ से वो लोग मुझे एक फ्लड में फेंक देंगे और मैं बहता हुआ बहता हुआ वहाँ से चला जाऊँगा। I hope to see my pilot face to face when I have crossed the bar. I hope to see my pilot face to face. यहाँ पे पायलट जो जहाज़ में वो बैठे थे उसका पायलट कौन होगा? क्योंकि वो ज़िंदगी की अंतिम राइड कर रहे हैं, इम्ब्रेम कर रहे हैं, तो वो पायलट कौन होगा? भगवान। तो यहाँ पे वो भगवान को फेस टू फेस देखना चाह रहे हैं। वो अपने पायलट को यानी कि भगवान, जो जहाज़ को कौन चला रहा है तो भगवान चला रहा है, और उसको फेस टू फेस देखना चाहेंगे, यही उनकी अंतिम इच्छा होगी। When I have cross the bar, जब भी मैं अपनी ज़िंदगी की अंतिम जब मैं पार कर जाऊंगा, पार करने वाला रहूँगा या पार कर करता ही रहूँगा, तब मैं एक बार बस अपने भगवान के फेस को देखना चाहता हूँ, क्योंकि वो अब ऐसे टाइम और प्लेस पे जा रहे हैं जहाँ पे अब उन्हें मृत्यु का डर नहीं रहेगा। देखिए यहाँ पे जो भी ज़िंदा होता है, हम अभी जीवित हैं तो हमें ये डर ज़रूर रहता है कि कहीं हमें वहाँ चोट लग जाएगी, ये चोट हो जाएगा, हम मर सकते हैं। पर अब वो वहाँ पे टाइम और प्लेस पे जा रहे हैं जहाँ पे मृत्यु का भय ही नहीं है, क्योंकि वो उस जहाज़ पे सवार हैं जिस जहाज़ का पायलट कौन है? भगवान है, और उन्हें वो फेस टू फेस देखने की तमन्ना रखते हैं। कब वो देखना चाह रहे हैं? एट लास्ट जब वो पास कर रहे होते हैं या फिर करते ही वाले होंगे, तब वो कहते हैं कि एक बार बस मैं अपने पायलट का फेस देख सकूं। तो ये थी दोस्तों the crossing the bar poem, जिसे लिखा था अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने। इसमें उन्होंने अपने मृत्यु के समय को दिखाया है कि किस तरह वो नहीं चाहते कि कोई रोए जब उनकी मृत्यु आए। आपको ये मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं। आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद दोस्तों। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बताएं कि मैं और किन किन चीज़ों में वीडियोस बनाऊं। और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पोएम में। तब तक के लिए बाय बाय, thank you दोस्तों। लास्ट में जय हिंद।